हुए है रच प्रěंग्सुट वॉल्कम्टे ना युट उटूब चैनल अज मैं आपको इस वीडियो पे के लिनवाबो के एक नोट का जो रिश्टर्ट पूर्ब्लेम होता है जो फ्लक्सिंग करने के बाद जो रिश्टर्ट प्रोल्लेम होता है ओ यह लिनवो केट नोड है इसमें ओटो रिष्टट प्रोब्लेम हो रहा है यह हमने पहले फ्लक्सिंग किया लेकिन फ्लक्सिंग में यह प्रोब्लेम सॉल्व नहीं हुआ यह ओटो रिष्टट होता है चर्जिंग लगाने से भी ओटो रिष्टट होता है इसका hardware problem है यह software problem नहीं है दोस्तो तो friends इसका motherboard को हमने open करना पड़ेगा क्योंकि इसका boot IC दोस्तो problem है इसका जितने भी आप जो भी flux पहल से flux करिए वह problem solve नहीं होगया वह fluxing करने के बाद भी और restart हो जाएगा कि दोगल्स कर दो अपनि आ उाद गएगा जब कर Lच दोस्तो झाल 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 पहले हम इस हिट्सिंग को ओपन करना है क्योंकि इसके अंदर बूट आई से पहले हम बूट इसको सर्विसिंग करेंगे करने के बाद हो जाए तो अच्छा है लहीं तो उस बूट इसको चेंज करना पड़ेगा झाल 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 यह देखें दोस्तों यह इसका बूटाई से हम पहले इसका फ्लक्स देकर इसको पहले हम सर्फिसिंग करेंगे अगर कोई प्रिंट इसमें मिसिंग है तो इस तरह से प्रोब्लेम आता है इस्टाट प्रोब्लेम यह लेनों वो केट में ज्यादा ही आता है हुआ हुआ है झाल झाल अब हम टेप को हटा लेंगे और उसके बाद इसको चेक करेंगे हमारी प्रूब्लेम सॉल्व हो गया या नहीं हुआ नहीं हुआ तो बूटे इसको चेंस करना पड़ेगा क्योंकि यह फ्लक्सिंग के दौरान नहीं होता है करेंगे हुआ नहीं होता है करेंगे हुआ नहीं होता है यह देखे फ्रेंट्स यह कॉंप्लेटली अन हो गया है इससे पहले हमारी जो प्रूब्लेम था और रिश्टर्ट होता था वो बूट आई सी ही उसका प्रूब्लेम है और जब भी आप इस तरह से प्रूब्लेम है प्लेहले फ्लक्स करें और फ्लक्स से ओंग नहीं हुआ तो उसके बाद इसको बूट इसको थोड़ा हीट दे कर देखे उसके बाद नहीं होगा तो उसका बूट इस चैंज करना पड़ेगा हमने थोड़ी हीट दे दी यह काम हो गया दूस्तों तो आज के लिए इतना है दूस्तों अगर मेरा वीडियो आपको आच्छा लगे प्लीज सब्सक्राइब मैं चैनल